नमस्कार दोस्तों, मैं हूं जितेंद्र चौधरी। स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Jk EduTech में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Yes Bank Limited के बारे में। जी हाँ दोस्तों, Yes Bank Limited में आज एक बहुत बड़ी गुड न्यूज़ निकल के आ रही है और एक गुड न्यूज़ आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। वैसे तो Yes Bank Limited में किसी भी गुड न्यूज़ का असर नहीं पड़ रहा है, लेकिन यहाँ से थोड़ी सी जो है अप साइड की ओर मूव यहाँ पर Yes Bank Limited में मिलता हुआ आपको दिख रहा है। और जो 23 अक्टूबर 2020 को, यानी इस महीने में जो 23 अक्टूबर को जो इसका क्वार्टर टू का रिजल्ट डिक्लेयर होने वाला है, उसके बाद जो है Yes Bank Limited आपको एक बम्पर गिफ्ट देने की तैयारी में लगा हुआ है। और Yes Bank Limited ने जो है एक नया अपना campaign, एक नया विज्ञापन लॉन्च किया है। वो क्या है विज्ञापन, और उस विज्ञापन से दोस्तों जो Yes Bank Limited के जो कस्टमर्स हैं उनको क्या फ़ायदा होने वाला है और किन किन लोगों को इस campaign से फ़ायदा होने वाला है, इस campaign का नाम क्या है और ये कैसे रन किया जा रहा है, आज इस वीडियो में हम पूरा एनालिसिस करेंगे। मैं आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं कि आप लोगों ने मुझे बहुत सारा प्यार दिया। Yes Bank Limited के ऊपर जितनी भी वीडियो मैंने बनाई है उस उसको आप लोगों ने बहुत सारा लाइक किया। तो मैं आ, कोशिश करता हूं कि जब भी Yes Bank Limited से कोई भी न्यूज़ रिलीज हो तो सबसे पहले वीडियो बनाकर आप तक पहुंचाने की कोशिश करता हूं। देखिए, Yes Bank kicks off festive season with Khushiyo ki kare zimmedari se tayyari campaign। जी हाँ दोस्तों, फेस्टिवल का सीजन आने वाला है क्योंकि इसी महीने में दशहरा है, उसके बाद दिवाली है। तो आपको पता है कि दशहरे और दिवाली पे जितनी भी कंपनियां हैं वो अपने कस्टमर्स को बोनस देती हैं और बोनस के साथ साथ जो है एक नया गिफ्ट देती है, क्योंकि Khushiyo ki kare zimmedari se tayyari। इसका इस campaign का मतलब समझ रहे हैं क्या है? इस campaign का मतलब है कि ये जो Yes Bank Limited है, ये Khushiyo ki kare zimmedari se tayyari, इसके campaign का लॉन्च करने का मेन मकसद है जो इसके कस्टमर्स हैं उनको एम्पावर करने का और उनको डिजिटल रूप से फाइनेंस सर्विस प्रोवाइड करने का, ई सॉल्यूशन प्रोवाइड करने का। यानी जितने भी प्रॉब्लम थे उन प्रॉब्लम को जो है ई सॉल्यूशन यानी इलेक्ट्रॉनिक तरीके से जो है सॉल्व करना, और विशेष तौर पे एम एस एम ई यानी कि जो लघु सूक्ष्म उद्योग वाले बिजनेस हैं, जो छोटे स्तर के बिजनेस हैं, उनको जो है बढ़ाने की कोशिश यहाँ पर Yes Bank Limited लगातार कर रहा है। और आप लोगों ने देखा कि बीएसई ने भी Yes Bank Yes Bank Limited के साथ हैंडसअप किया कि जो एम एस एम ई उद्योग उद्योग में उद्योगपति हैं उनको जो है आगे ले जाया जाए और जो छोटे स्तर के व्यापारी हैं उनको जो है बिजनेस लोन प्रोवाइड किया जाए, डिजिटल लोन प्रोवाइड किया जाए। और इसके साथ साथ ऑटो और एम एस एम ई यानी कि जो लघु एवं सूक्ष्म उद्योग के व्यापारी हैं, जो अभी जिनका मार्केट कैप ज़्यादा नहीं है, उनको जो है लोन प्रोवाइड किया जाए डिजिटल तरीके से और उनको वो एम्पावर किया जाए, उनको प्रोत्साहन किया जाए कि वो आगे आएँ और अपने बिजनेस को आगे बढ़ाएं। तो Khushiyo ki kare zimmedari se tayyari जो एक campaign Yes Bank Limited ने लॉन्च किया है, ये बहुत ही अच्छा campaign है। और बैंक लगातार कोशिश कर रहा है, लगातार प्रयासरत है कि अपने क्लाइंट्स को अच्छी से अच्छी फैसिलिटीज़ दे और इसके साथ साथ जो दिवाली आ रही है, इस दिवाली में कोशिश कर रहा है कि छोटे मोटे गिफ्ट जो है दें, ताकि इसके जो कस्टमर्स हैं, जिन लोगों का भरोसा Yes Bank लिमिटेड से उठ चुका है, दोबारा Yes Bank जुटा हुआ है उस भरोसे को जीतने के लिए। और इसी यही कारण है कि Yes Bank लगातार एक के बाद एक डील कर रहा है और एक के बाद एक ऑफर जो है अपने कस्टमर्स के लिए ला रहा है यहाँ पर। जी हाँ दोस्तों, एम एस एम ई यानी कि micro small and medium enterprises, M S M E का मतलब होता है micro small and medium enterprises, यानी कि सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उद्योग। सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उद्यम के व्यापारियों को आगे बढ़ाने की Yes Bank लिमिटेड की लगातार कोशिश की जा रही है। इससे पहले Yes Bank लिमिटेड ने P M S fifty nine minutes का डिजिटल लोन स्कीम ज्वाइन किया था। इसके तहत जो है, जो इसके कस्टमर्स हैं, जो Yes Bank लिमिटेड से अपने बिजनेस पर्पस के लिए जो छोटे व्यापारी हैं लोन लेना चाहते हैं, उनको कोई कठिनाई न, न हो। मैं बार बार हर एक वीडियो में डिस्कस, डिस्कस करता हूं मिस्टर प्रशांत कुमार के बारे में, जो इसके सीईओ एंड एमडी हैं। ये आदमी जो है लगातार लगा हुआ है बैंक को आगे बढ़ाने की, और यही कारण है कि बैंक जो है लगातार इम्प्रूवमेंट करता हुआ नजर आ रहा है। और ये एक्सपेक्टेड लगाई जा रही है, ये अनुमान लगाया जा रहा है कि जो 23 अक्टूबर को जो इसका क्वार्टर टू का रिजल्ट डिक्लेयर होने वाला है, उसमें Yes Bank लिमिटेड को एक मजबूत आधार मिलेगा। बात करें कल के ट्रेडिंग सेशन के, तो कल बारह रुपये नब्बे पैसे से ओपन हुआ, पाँच रुपये पाँच पैसे का इसने हाई बढ़ाया बारह पंचानवे का, और बारह रुपये अस्सी पैसे लो रहा, फिर जाकर बारह रुपये पंचानवे पैसे पे ये स्टॉक क्लोज हुआ। पिछली क्लोजिंग भी दोस्तों बारह रुपये नब्बे पैसे पे हुई थी और कल की भी ट्रेडिंग सेशन में Yes Bank लिमिटेड जो है बारह रुपये नब्बे पैसे पे ही क्लोज हुआ। लेकिन यहाँ पर डिलीवरी डेटा थोड़ी सी उठती हुई दिख रही है। कल की डेट में तीन करोड़ तिरसठ लाख तीन हज़ार आठ सौ सतहत्तर की क्वांटिटी में Yes Bank लिमिटेड के शेयर ट्रेड किए गए हैं, जिसमें से एक करोड़ उनहत्तर लाख <clears throat> जी हाँ दोस्तों, एक करोड़ उनहत्तर लाख अट्ठाईस हज़ार तीन सौ पंद्रह की क्वांटिटी में Yes Bank लिमिटेड में जो है शेयरों की डिलीवरी उठाई गई है। यानी कि बात करें परसेंटेज मात्रा में तो Yes Bank लिमिटेड में 46.63 यानी कि तकरीबन छियालीस दशमलव तीसठ परसेंट के करीब में जो है डिलीवरी कल के ट्रेडिंग सेशन में उठाई गई, जो कि एक अच्छी बात है, क्योंकि Yes Bank लिमिटेड में डिलीवरी जब 40 से ऊपर होता है तो अच्छा लगता है। और पिछले दो तीन दिनों से जो है लगातार इसमें डिलीवरी भी कम हो रही थी और इसमें थोड़ी सी गिरावट आ रही थी, लेकिन कल का जो ट्रेडिंग सेशन था <clears throat> उसमें डिलीवरी की मात्रा जो है ठीक ठाक उठाई गई है। और इसका मेन रीजन क्या है कि लोगों को एक थोड़ी सी आस दिखाई दे रही है, थोड़ा सा विश्वास जग रहा है Yes Bank लिमिटेड को लेकर। और उनका आधार क्या है? उनका आधार है क्वार्टर टू का रिजल्ट। <clears throat> यदि Yes Bank लिमिटेड का जो क्वार्टर टू का रिजल्ट डिक्लेयर होने वाला है तेईस अक्टूबर को, उसमें थोड़ी सी यदि आप पॉजिटिव पॉजिटिविटी देखी दिखी तो Yes Bank लिमिटेड में एक लंबा उछाल आपको देखने को मिलेगा। लंबा उछाल का मतलब ये नहीं कि ये स्टॉक जो है 200-300 का हो जाएगा, लेकिन फिलहाल में जो आपका टारगेट है बीस रुपया, वो इस साल के अंत तक आपको अचीव होता हुआ Yes Bank लिमिटेड में दिखेगा। आप एनएसई की साइट पे, यानी कि नेशनल स्टॉक एक्सचेंज की साइट पे बाइंग आर्डर में जाकर देख सकते हैं। बुक आर्डर में पाँच लाख तिहत्तर हज़ार तीन सौ बाईस की क्वांटिटी में बारह रुपये नब्बे पैसे के भाव पे पाँच लाख तिहत्तर हज़ार तीन सौ बाईस की क्वांटिटी में अभी आर्डर पड़ा हुआ है बाइंग के लिए। तो ये भी एक शुभ संकेत है, ये भी एक अच्छा संकेत है कि Yes Bank लिमिटेड के लिए कि आज भी Yes Bank लिमिटेड में आपको तेज़ी देखने को मिल सकती है, क्योंकि बैंक जो है लगातार कोशिश कर रहा है और नए से नए प्लान्स लॉन्च करने में लगातार लगा हुआ है और बैंक हर दो दिनों के बाद एक नया स्टेप लेता हुआ नज़र आपको आ रहा है। तो आने वाले टाइम में इसमें आपको एक बम्पर धमाका देखने को मिल सकता है। लेकिन जो लोग ये टारगेट दे रहे हैं कि 200 का हो जाएगा, 300 का हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं होगा। Yes Bank लिमिटेड धीरे धीरे ग्रोथ करेगा, अचानक से इसमें तेज़ी नहीं आएगी। यदि आप इसमें शॉर्ट टर्म के लिए आए हैं तो आपको यहाँ पर कुछ भी नहीं मिलने वाला है। यदि आपका पाँच दिनों का इसका चार्ट देखें, गूगल पे जाके आप सर्च कीजिए Yes Bank share price, तो एक चार्ट ओपन होगा। उस चार्ट पर आप फाइव डे का पीरियड सेलेक्ट कीजिए। देखिए यहाँ पर जो जब ये शेयर बारह रुपये साठ पैसे से नीचे आया था, वहाँ से एक रिकवरी, एक मूवमेंट जो है अभी से बनता हुआ यहाँ पर नज़र आ रहा है। तो ये उम्मीद जताई जा रही है कि इसका अगला टारगेट इस साल के अंत तक बीस रुपये का आराम से अचीव हो जाएगा, क्योंकि क्वार्टर टू का रिजल्ट जैसे ही अच्छा आएगा, इसके जो बाइंग्स आर्डर हैं वो लगातार बढ़ेंगे और जब बाइंग बढ़ेंगी तो इस शेयर को आगे जाने से कोई नहीं रोक सकता। तो इसका जो पूरा का पूरा अभी टिका हुआ है टारगेट, वो टारगेट इसके क्वार्टर टू के रिजल्ट पर डिक्लेयर है। यदि क्वार्टर टू का रिजल्ट आपको अच्छा दिखा तो ये स्टॉक एक बढ़िया अप मूवमेंट की ओर जाता हुआ दिखेगा। लेकिन यदि उसमें से कोई निगेटिविटी आई, कोई नकारात्मक भावना पैदा हुई, तो कस्टमर फिर एक बार पैनिक होकर सेलिंग प्रेशर में आएंगे और अपने स्टॉक को बेचेंगे। लेकिन आपको क्या करना है, आपको अपने स्टॉक को किसी भी कीमत पे बेचना नहीं है, चाहे रिजल्ट कैसा भी आए। मैंने बार बार बताया था कि आपने टाटा मोटर्स का देखा कि जब टाटा मोटर्स का शेयर नब्बे रुपये पे था तो उस समय टाटा मोटर्स को क्वार्टर वन में दस हज़ार करोड़ का नुकसान हुआ था। जी हाँ दोस्तों, दस हज़ार करोड़ का नुकसान हुआ था। तो क्या टाटा मोटर्स का शेयर डूब गया? नहीं, टाटा मोटर्स का शेयर अब एक सौ पचास रुपये के लेवल को भी दो हफ्ते पहले टच किया था और अभी एक सौ तीस, एक सौ पैंतीस के करीब में मूव करता हुआ नजर आ रहा है। तो दोस्तों ये शेयर बाजार है, शेयर बाजार में अंक से मतलब नहीं है, ये होता रहता है, बिजनेस में घाटे और मुनाफे होते रहते हैं। लेकिन आपको क्या करना है, आपको अपने पैसे से मतलब है।
आपको दुनियादारी के चक्कर में नहीं पड़ना है, आपको अपने पैसे से मतलब है, क्योंकि आपने जो अपना पैसा लगाया है वो बहुत मेहनत से लगाया है और आप एक उम्मीद से लगाए हैं Yes Bank Limited में अपने पैसे को कि शायद इसमें धमाल होगा और मेरा जो पैसा है जिसको मैंने बारह रुपये, चौदह रुपये, पंद्रह रुपये पे Yes Bank Limited को बाय करके रखा है, ये तीस रुपये, पच्चीस रुपये हो जाएगा। तो जी हाँ दोस्तों, जो इसका नियरली जो टारगेट है बीस रुपये का, वो आराम से आपको क्वार्टर टू के रिजल्ट के बाद यहाँ पर अचीव होता हुआ दिखेगा। लेकिन तब तक आप जो है बिल्कुल शांति के साथ जो है वॉच करें और वेट करें, क्योंकि इसके सिवा आपके पास कोई अदर्स ऑप्शन नहीं है। तो I hope दोस्तों ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। यदि ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ हमारे चैनल Jk EduTech को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए ताकि हमारा उत्साह बढ़ता रहे। और यदि आपके पास येस बैंक से रिलेटेड कोई कमेंट हो तो नीचे कमेंट में कमेंट कीजिए ताकि हम उसका उत्तर देने।